Welcome to Achieve It with JoJo. This is Jyoti Sharma और आज हम पढ़ेंगे Photons के बारे में। जब भी हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट डिस्कस कर रहे थे तो हमने देखा था कि क्या हो रहा था, लाइट इंसिडेंट कर रही थी एक मेटल सरफेस पे, ठीक है। जब जै, और जैसे लाइट लाइट इतनी एनर्जेटिक थी, मतलब लाइट ये जो सिंपल नॉर्मल लाइट है जो रूम में लगी हुई होती है, ये इतनी एनर्जेटिक थी कि ये इलेक्ट्रॉन को ही नॉक ऑफ करके मेटल के बाहर फेंकने में बिल्कुल कामयाब थी। तो आपने देखा कि ये लाइट में बहुत एनर्जी थी। इस लाइट की एनर्जी को डिफाइन करने के लिए हम किस टर्म के साथ आए थे? फोटोन के साथ। फोटोन क्या है? पैकेट ऑफ एनर्जी है, ठीक है। पैकेट ऑफ एनर्जी, पैकेट बोलो, बंडल बोलो, एनर्जी का एक बहुत बड़ा पैकेट है, ठीक है। बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा पैकेट, मतलब छोटे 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 बहुत छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं ये Photons, ठीक है। पैकेट ऑफ एनर्जी। और इसको अगर आपने डेफिनेशन थोड़ी ब्यूटीफाई करके लिखनी है तो आप लिख सकते हो and is quanta of electromagnetic force. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में ये क्वांटा ऑफ फोर्स का भी काम करता है, यानी कैरियर पार्टिकल का ये काम करता है फोटोन, ठीक है। अभी फोटोन की बहुत सारी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज़ है। अभी इतना समझ आ गया कि लाइट में जो पार्टिकल इन्वॉल्व था, जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में जो लाइट के केस में पार्टिकल इन्वॉल्व था वो क्या था? फोटोन। फोटोन क्या है? पैकेट ऑफ एनर्जी। अब इसकी कुछ ऐसी अमेजिंग सी प्रॉपर्टी है ना, जैसे फॉर एग्जांपल इसका रेस्ट मास ज़ीरो है। हमारा कुछ मास है, हर चीज़ का कुछ ना कुछ मास होता है, पर इस फोटोन का जो रेस्ट मास है वो ज़ीरो है। रेस्ट मास मतलब कि जब ये रुका वो हुआ होगा, ठीक है। वैसे ये फोटोन रुका हुआ नहीं होता है, बट रुका हुआ होगा तो इसका मास ज़ीरो होगा, आप डिटेक्ट ही नहीं कर सकते हो वैसे भी रुके हुए फोटोन को, ठीक है। Photons आर इलेक्ट्रिकल, मतलब till now photons are electrically neutral and are not deflected by electric और मैग्नेटिक फील्ड्स। तो फोटोन क्या होते हैं? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल मतलब ना इस पे पॉजिटिव चार्ज है, ना Photons के पास नेगेटिव चार्ज है, तो फोटोन न्यूट्रल है, ठीक है। ना इस पार्टी का है ना उस पार्टी का है, फोटोन न्यूट्रल है, ठीक है। अभी तो अब न्यूट्रल है तो क्या होता है, डिफ्लेक्ट, अगर इसके ऊपर आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करोगे या मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे तो ये डिफ्लेक्ट नहीं होता है, ठीक है। मतलब अपने पाथ से भटक नहीं जाएगा, ये जहाँ जा रहा है वहीं जाता रहेगा, ठीक है। तो अब photons travels with speed of light in vacuum. अब फोटोन की स्पीड कितनी है? इतनी अमेजिंग स्पीड, इतनी amazing speed, speed of light. और स्पीड लाइट की पता कितनी है? Three into ten to the power eight metre per second. Three into ten to the power eight, vacuum, vacuum की बात हो रही है। ओह अच्छा, आपने स्क्रीनशॉट लेना है, ले लो फटाफट ले लो स्क्रीनशॉट, थ्री सेकेंड्स तक वेट कर रही हूँ मैं। ओके, स्क्रीनशॉट ले लिया। तो वापस हम इसी बात पे आते हैं, वैक्यूम, वैक्यूम में है ये ये जो three into ten to the power eight है ना मीटर पर सेकेंड, ये वैक्यूम की बात हो रही है। हर कहीं नहीं, वैक्यूम मतलब जहाँ पे कोई भी पार्टिकल्स नहीं है, खाली है सब कुछ, ठीक है। ये है वैक्यूम में इसकी स्पीड।
फोटोन की। अब energy of photon is E equal to h nu ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखने वाली चीज़ है। क्या होती है एनर्जी फोटोन की? H nu h times nu h multiply by nu h क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट है। न्यूमेरिकल्स में बहुत ज़्यादा काम आता है ये ये तो आपको अपनी नोटबुक के ना बैक पेज पे लिख लो, इसको लिख लो, अभी के अभी लिख लो। E equal to h nu h क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट और न्यू क्या है? फ्रिक्वेंसी। जैसे आपको न्यूमेरिकल्स में क्या दिया होगा, आपको फ्रीक्वेंसी दी होगी या वेवलेंथ दी होगी लाइट की और आपको एनर्जी फाइंड आउट करनी होगी, तो क्या क्या यूज़ करोगे आप? यही तो इक्वेशन है, ठीक है, जो आप यूज़ करोगे, E equal to h nu, ठीक है। अभी मोमेंटम ऑफ फोटोन, मोमेंटम क्या है? मोमेंटम क्या होता है? Quantity of motion contained in the body. तो मोमेंटम क्या है, इस फोटोन में कितना मोशन है, कैसे आप पता करोगे? मोमेंटम है P equal to h over lambda, h again Planck's constant और लैम्डा क्या है? Wavelength, lambda is wavelength, ठीक है, ओके, वेवलेंथ ऑफ लाइट। अभी नेक्स्ट और पॉइंट्स है, रुको मैं लिख लेती हूँ पहले वो पॉइंट्स फटाफट से, फिर एक्सप्लेन करती हूँ आपको। ओके ऑल राइट, तो ये मैंने लिख दिया, फटाफट से आप भी इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बताती हूँ ये लिखा क्या है। All the photon of particular frequency और wavelength possesses the same energy irrespective of intensity of light. तो इस पॉइंट में क्या लिखा है कि जितने भी फोटोन्स हैं, अगर वो किसी एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के हैं ना, तो उनकी एनर्जी भी सेम ही होगी। मतलब मान लो चार फोटोन्स, चार तो बहुत कम ही नंबर हो गया ना, नंबर्स में तो क्या ही बात करें, चार हज़ार फोटोन्स है, ठीक है, और वो एक फ्रिक्वेंसी के हैं, किसी एक फ्रिक्वेंसी के, ठीक है, तो उन चार उन चार हज़ार के चार हज़ार की एनर्जी सेम होगी, ठीक है, हर एक फोटोन के पास सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी होगी, irrespective of intensity of radiation, चाहे उनकी इंटेंसिटी कुछ भी हो। Next, the increase in intensity of in the photon, ये इंटेंसिटी बार बार आ रहा है, मैं इसको एक बार आपको वैसे बहुत बार डिस्कस किया है, एक बार और बता देती हूँ इंटेंसिटी इससे क्या मतलब है फोटोन का। देखो, आप और आपके दोस्त स्नोबॉल फाइट खेल रहे हैं, मान लो स्नोबॉल फाइट समझते हो ना, स्नोबॉल मतलब बर्फ़ का गोला बनाओ और दे मारो, मतलब अपने फ्रेंड को उससे हिट करना है आपने, ठीक है, फ्रेंड आपका टारगेट है, ठीक है, उसको हिट करो स्नोबॉल से। अभी आपने, आप क्या कर रहे हो अभी, एक मिनट में मान लो, एक मिनट में, ठीक है, गेम का टाइम है एक मिनट, एक मिनट में आपने मान लो दस, दस बार, दस बॉल्स उसकी तरफ फेंके, ठीक है, अभी इंटेंसिटी मान लो दस है, ठीक है, दस पे हमारी इंटेंसिटी सेट है। अब हमने सोचा नहीं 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 गेम जीतनी है तो अब हमें थोड़े और इंटेंसिटी मतलब बढ़ानी पड़ेगी, मतलब हमें थोड़े और ज़्यादा स्कोर्स करने पड़ेंगे। और स्कोर कैसे होगा, जब अपने दोस्त को लगेगा वो स्नोबॉल, ठीक है, बर्फ़ का गोला, तो अब हमने क्या किया, उसी एक मिनट में, उसी एक मिनट में अब हमने कहीं से और दो चार दोस्त बुला लिए और हंड्रेड बॉल्स उसकी तरफ, हंड्रेड तो बहुत ज़्यादा हो गए, चार है दोस्त, नहीं नहीं नहीं, ट्वेंटी, ट्वेंटी बॉल्स उसकी तरफ फेंके, ठीक है, ट्वेंटी स्नो बॉल्स। तो अब इंटेंसिटी क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है। ये है इंटेंसिटी का जो फील आप ले सकते हो कि इंटेंसिटी क्या है। तो अभी यहाँ पे Photons के केस में भी ऐसा ही होता है, इंटेंसिटी कम इंटेंसिटी मतलब कम नंबर ऑफ Photons, ज़्यादा इंटेंसिटी मतलब ज़्यादा नंबर ऑफ Photons आपके पास आ जाएंगे। तो ये यहीं यहाँ पे यही पॉइंट लिखा है, the increase in intensity in the intensity in the photon of incident radiation, जो इंसिडेंट रेडिएशन है उसमें इंक्रीज इन इंटेंसिटी क्या इम्प्लाई कर रही है, क्या बता रही है कि increase in number of photons crossing a given area per second. तो अगर कहीं पे भी आपको ये वर्ड, इस शब्द के साथ आप एनकाउंटर करते हो कि increase in intensity of photons, तो उसका मतलब क्या हो रहा होगा कि वहाँ पे number of photons crossing given area, एक पर्टिकुलर एरिया में से नंबर ऑफ Photons जो गुजर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। Number of photons crossing a given area per second, ठीक है, गिवन एरिया में से एक सेकेंड में, ठीक है। वो दोस्त वाला एग्जाम्पल आप याद रख सकते हो, आपको याद रह जाएगा, ठीक है। अभी next, during collision between a photon and particle, अब फोटोन और पार्टिकल में जब भी कोलिजन होता है, ठीक है, तब क्या होता है, the total energy and total momentum are conserved. तो टोटल एनर्जी और टोटल मोमेंटम दोनों के दोनों कंजर्व रहते हैं, ठीक है। चाहे फोटोन जिए चाहे मरे तो नहीं बोल सकते ना, मतलब चाहे फोटोन रहे या ना रहे, पर एनर्जी और मोमेंटम उसका रहेगा ही रहेगा। तो it may be noted that number of photons may not be conserved during such a collision. तो इस कोलिजन के दौरान हो सकता है कि नंबर ऑफ Photons कंजर्व ना रहे, ठीक है। बिफोर द कोलिजन जो नंबर ऑफ Photons था वो after the collision number of photons के इक्वल हो सकता है ना हो, बट एनर्जी और मोमेंटम, ठीक है, ये कंजर्व रहेगा। मतलब before the before the collision जो एनर्जी थी Photons की वो इक्वल टू होगी आफ्टर द कोलिजन, जो पूरे सिस्टम में एनर्जी है आपके पास Photons के वजह से भी जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर फोटोन बहुत बड़ा है। तो इस वीडियो में बहुत सारे चीज़ें हमने डिस्कस की, तो आपके लिए क्विक क्वेश्चंस, क्विक क्वेश्चंस, ठीक है। आप मुझे बताओ रेस्ट मास कितना है फोटोन का, फटाफट से अपने मन में बताओ, कमेंट करके बताओ जो भी है, ठीक है। अभी second question, rest mass zero है, इसका आंसर ये है, ठीक है। आंसर मैंने बता दिया, पर थोड़ा पॉज लेने के बाद बताया, आप लोगों ने लिख लेना है। पर अभी नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछूं, मोमेंटम, मोमेंटम कितना होता है फोटोन का, बताओ बताओ, ये लिख के बताओगे आप। एनर्जी बताओ, एनर्जी कितनी होती है फोटोन की? एनर्जी और मोमेंटम अपने नोटबुक के लास्ट पेज पे लिख लेना, जहाँ पे भी आप फॉर्मूले लिखते हो ये लिख लेना दोनों के दोनों, ठीक है। स्पेशली बोल रही हूँ, बता रही हूँ, बहुत काम आएगा। और एक ना सी की जो सी की वैल्यू है, स्पीड ऑफ लाइट की वैल्यू, वो भी हमेशा याद रखना कि स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है, three into ten to the power eight metre per second, ठीक है, metre per second, ten to the power eight है। कई कई जगह पे ना ten to the power minus eight पता नहीं कैसे ही मिसप्रिंट कर दिया होता है, मतलब ten to the power eight मतलब बहुत बड़ा नंबर है। सोचो स्पीड लाइट कैसे जाती है, पता भी नहीं चलता कि लाइट आ रही है जा रही है, बस स्विच ऑन किया, लाइट, लाइट जैसे सोर्स से आती है सीधा हम तक पहुंच जाती है, तो कितनी फास्ट है लाइट। तो ये याद रखना, लॉजिक कभी माइनस मत कर देना। चलो ठीक है, होपफुली आपने ये वीडियो एंजॉय की होगी। लाइक और कमेंट करना ज़रूर, शेयर कर देना और थोड़े सब्सक्राइबर्स बढ़वा दो, थोड़ा सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दो वहाँ पे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।